हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है laxmibabitakitechen में। आज है मकर संक्रांति। आप सभी को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज बनाने वाले हैं हम खिचड़ी। हर घर में आज खिचड़ी बनाई जाती है, तो इसलिए आज मैं खिचड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए मैंने लिए हैं चावल। ये मैंने बासमती चावल लिए थे। आप चाहें तो वो छोटे वाले कच्चे चावल जो आते हैं वो भी ले सकते हैं। और मैंने आधा कटोरी चावल लिए हैं और एक कटोरी मूंग की दाल ली है छिलके वाली। और इसमें जितना आप चावल लोगे उससे दुगना आपको दाल लेनी पड़ेगी, तभी आपकी खिचड़ी बहुत अच्छी बनेगी। अब इसको हम धो लेते हैं। इसको मैं चार पांच बार अच्छी तरह से रगड़ रगड़ के धोऊंगी। इसमें हमें <clears throat> चावल टूटने का भी डर नहीं रहेगा, क्योंकि वैसे अगर पुलाव वगैरह बनाते हैं तो हम हल्के हाथ से धोते हैं, तो खिचड़ी तो वैसे भी हमारी वैसे मैस जैसे बनती है, जैसे मैस करके बनाते हैं, तो इसमें हमें धोने की कोई प्रॉब्लम नहीं है। खिचड़ी बनाएंगे हम देसी घी में, और खिचड़ी आप देसी घी में ही बनाओगे तो ज़्यादा अच्छा है। तेल में बिल्कुल मत बनाना, कि तेल में टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता है। देसी घी में ज़्यादा अच्छा आता है। हो सके तो देसी घी प्रयोग करना खिचड़ी के लिए। इसमें डाल दिया है मैंने एक चम्मच जीरा, और ये लिए मैंने कुछ खड़े मसाले, तेज़ पत्ता लिया एक, और तीन हरी इलायची ली हैं, और आठ सात मैंने काली मिर्च ली थी, और ये लौंग ली है मैंने तीन चार, और एक बड़ा प्याज काट लिया है मोटे मोटे टुकड़ों में। और ये खिचड़ी हम बहुत ही टेस्टी बनाएंगे, टेस्टी और हेल-, हेल्दी भी होगी, जो कि बच्चों को बड़ों को सबको बेहद पसंद आएगी। ये हम बीमार वाली खिचड़ी बिल्कुल नहीं बना रहे, एकदम टेस्टी वाली हल खिचड़ी बनाएंगे। और इसमें डाल दिया मैंने एक पिंच के करीब हींग, और एक डालेंगे हरी मिर्च कटी हुई, और इसको भी भून लेंगे। हमें प्याज को ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना, हल्का सा कलर चेंज करेंगे इसका। और अब डालेंगे हम इसमें <clears throat> अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मैंने अब फ्रेश कूट के तैयार किया है अभी, उसको डालेंगे हम, और इसको भी चला देंगे डाल के। ये देखिए, ये हमारे मसाले भुन चुके हैं। ये खिचड़ी हम मसालों के साथ, ज़्यादा मसाले इसमें यूज नहीं करेंगे, लेकिन इसमें मैंने सब्जियों का और दाल का प्रयोग किया है, तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। और खिचड़ी वैसे भी बहुत हेल्दी होती है। इसमें हमने छिलके वाली दाल का प्रयोग किया है। मैंने एक आलू डाला है इसमें बड़ा काट के, और इसको भी फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा। और एक डाली है मैंने गाजर। हमें एक ही गाजर डालनी है, ज़्यादा गाजर नहीं डालनी है, नहीं तो हमारी खिचड़ी मीठी मीठी लगेगी। तो सिर्फ आप एक ही गाजर का प्रयोग करें।
और आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें और भी सब्ज़ी बढ़ा सकते इसे हम क्रंची होने तक भून लेंगे। इसमें डालूँगी मैं एक छोटा चम्मच हल्दी। हल्दी डालना इसमें बहुत ज़रूरी है, इससे हमारी खिचड़ी का कलर बहुत अच्छा आएगा। तो और इसमें डाल दिया है मैंने एक कटोरी मटर। इससे भी हमारी खिचड़ी बहुत अच्छी लगेगी, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए सारे को मैं आपस में मिक्स कर दूँगी। इसमें कुछ ज़्यादा मसाले कुछ भी नहीं डाले हैं हमने, बस सिर्फ अभी हल्दी ऐड की है बस। हल्दी से ही इसका कितना प्यारा कलर आ रहा है। इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। ये मटर को और ये सारी सब्जियों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे, थोड़ा सा क्रंच होने तक। इसको मैंने <clears throat> इसमें डाल दूँगी मैं अच्छे थोड़े से अच्छे कलर के लिए लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच के करीब डाला है। अब देखिए कितना सुंदर कलर हो गया है इसका, एकदम बढ़िया सा लग रहा है कलर। अब डाल देंगे हम इसमें अपने वो चावल और दाल जो हमने धो के तैयार किए थे, इसको डाल देंगे बस। अब इसमें हमें ज़्यादा और कुछ नहीं डालना है। अब ये हमने पूरी ये दाल और चावल इसमें डाल दिए हैं। अब इसको है ना सारी सब्जियों के साथ मिक्स कर देंगे। आपको अगर ये खिचड़ी की वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर देना, पहली बार आए हो तो चैनल पर, और लाइक कर देना और कमेंट करके मुझे बताना कि ये आपको खिचड़ी की रेसिपी कैसी लगी। आ, पिछली वीडियो को वो तिल वाले लड्डू की जो वीडियो बनाई थी उसको आपने काफ़ी सारा प्यार दिया है, आपने काफ़ी सपोर्ट किया है। इसी तरीके से इसी तरीके से आप मेरा साथ देते रहिए और सपोर्ट करते रहिए। इसमें डाल देंगे अब हम स्वाद अनुसार नमक। नमक डालकर इसको हम फिर वापस से चलाएंगे। अभी इसको चला दिया है हमने। अब ये मैं ढक्कन बंद कर दूंगी। इसे दो सीटी आने तक पकाएंगे। दो सीटी आ चुकी हैं। अब हम ढक्कन हटा के देख लेते हैं कि हमारी खिचड़ी तैयार हुई है कि नहीं बनके। अब ये देखिए हमारी खिचड़ी एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो चुकी है। दो सीटी में एकदम बराबर बन गई है, ना तो ये ज़्यादा पतली है ना गाढ़ी है, एकदम बराबर है। अब इसको हम चला के अब इसमें डाल दूँगी मैं हरा धनिया। हरे धनिए से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसको हरे धनिए को खिचड़ी में मिक्स कर देंगे इस तरीके से। अब इसे हम एक बोल में सर्व कर लेंगे। अब ये मैं सारी खिचड़ी इसमें डाल लेती हूँ। ये देखिए खिचड़ी देखने में भी बहुत ही प्यारी लग रही है। ये हमारी हेल्थ के लिए ये बहुत अच्छी होती है। कभी-कभी खिचड़ी भी खानी चाहिए क्योंकि खाना खा खा के हम बोर हो जाते हैं। आप इसे अचार के साथ, पापड़ के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए ये मैंने पापड़ इसमें डालेंगे अब देसी घी, तभी ये खाने के लिए तैयार होगी क्योंकि देसी घी के बगैर खिचड़ी में टेस्ट नहीं आता।